Cause I just wanna go, go, go to the deep end. I just wanna go.
Hey guys, कैसे हैं आप सब। आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको बताएंगे Realme C25s के अंदर अगर आपको फोटो और वीडियो को हाइड करना है तो कैसे कर सकते हैं, इस वीडियो में आप ये जानने वाले हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये भी यहाँ पे बताने वाले हैं आपने जो फोटो हाइड करके हैं आप उनको कैसे एक्सेस कर पाएंगे और कैसे दोबारा से उनको अनहाइड कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स सब कुछ आपको इस वीडियो में पता चलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स बिना देरी करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की जो गैलरी है उसको ओपन करना होगा। गैलरी ओपन करते ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पे इस तरीके से इंटरफेस हो जाता है। तो आपको ऊपर की तरफ तीन ऑप्शन देखने को मिलेंगे जो कि है फोटो, एल्बम एंड एक्सप्लोर। आपको क्या करना है, तीनों में से एक बार किसी एक पे टैप एंड होल्ड रखना है। इस तरीके से टैप एंड होल्ड रखेंगे तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पासवर्ड सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा। तो आपको सेट पासवर्ड पे यहाँ क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पे अपना जो भी प्राइवेसी पासवर्ड है वो यहाँ पे सेट करना है। अगर फ्रेंड्स आपने इसमें ऐप लॉक वगैरह सेट कर रखा है तो आपको ऐप लॉक वाला ही यहाँ पे पासवर्ड डालना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको छः अंकों का पासवर्ड डालने के लिए बोला जाता है। अगर आप फ्रेंड्स इसको चेंज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे चार अंकों का पासवर्ड सेट करना चाहते हैं या फिर आप यहाँ पे पैटर्न लॉक सेट करना चाहते हो तो ये भी ऑप्शन आपको देखने को मिलता है। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा use a different password type पे। इस पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे जिसका पैटर्न यहाँ पे सेट करना चाहते हैं तो पैटर्न का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। चार अंकों का पासवर्ड आप सेट करना चाहते हो ये भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। तो आपको क्या सेट करना है, सिंपल आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना होगा। तो आपने ऐप लॉक लगाया फ्रेंड तो आपको ऐप लॉक वाला ही यहाँ पे पासवर्ड डालना है। इस तरीके से आपको दोबारा पासवर्ड कंफर्म कराना है। यहाँ आपसे कोई भी नाम पूछा जाता है टीचर का तो आप यहाँ पे कुछ भी नाम डाल के यहाँ पे इसको डन करा दीजिए। आप रिकवर करेंगे तो आपसे यहाँ पे पूछा जा सकता है वो टीचर का नाम, तो आप अपना नाम डाल के भी उसको रिकवर करा सकते हैं। इसको फ्रेंड्स आपको देखने को मिलेगा एग्री एंड कंटिन्यू, इस पर क्लिक कीजिए। फ्रेंड्स आपको यहाँ पे कुछ बताया जाएगा तो यहाँ से इस तरीके से इसको बैक कर दीजिए। और फ्रेंड्स आपको प्लस का आइकन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आप अपने फ़ोन की जो गैलरी है उसके अंदर आ जाएंगे जहाँ पे आपको सभी फोटो और वीडियो देखने को मिल जाएंगी। तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेनी है इस तरीके से अपनी फोटो और जो वीडियो है आपकी वीडियो भी आपको शो हो जाएंगे ऊपर की तरफ। तो आपको सही का आइकन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना। वीडियो जो फोटो हमने यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप इनको इस तरीके से यहाँ पे हाइड करा सकते हैं। दूसरा तरीका एक और है हाइड कराने का, जैसे कि आपको किसी फोल्डर में है, आपको जैसे कि इस फोल्डर में से कुछ फोटो वीडियो हाइड करानी है तो सिंपल आपको उस फोटो पर क्लिक करना है, मोर के आइकन पर क्लिक करना है। यहाँ आपको देखने को मिलेगा सेट एज प्राइवेट, इस पर क्लिक करके अपने फोटो को आप यहाँ से भी डायरेक्ट हाइड करा सकते हैं। अब इसी तरीके से आपको वीडियो को ये ऑप्शन देखने को मिलता है, वीडियो भी आप इसी तरीके से हाइड करा सकते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए आपकी ये वीडियो है, आप इसको हाइड करना चाहते हैं तो आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेट एज प्राइवेट, इस पर क्लिक करके भी अपनी वीडियो आप हाइड करा सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको बताते हैं आप इनको एक्सेस कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको फिर से तीन ऑप्शन में से किसी एक, एक ऑप्शन पर यहाँ पर टैप एंड होल्ड रखना है। जैसे टैप एंड होल्ड रखेंगे आपसे यहाँ पर पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा, तो अपना पासवर्ड आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। अपना पासवर्ड डाल के आप यहाँ पर अपने फोटो को आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से अपने फोटो आप यहाँ पे एक्सेस करा सकते हैं और वीडियो को जो भी आपने हाइड किया है यहाँ पे वो सब कुछ आप यहाँ इस तरीके से एक्सेस हो जाएगा।
अब इनको वापस से आप अनहाइड कराना चाहते हैं तो सिंपल आप इस पर टैप कीजिए। जैसे कि आपको ये वाला फोटो यहाँ पे अनहाइड कराना है, इस पर टैप कीजिए। यहाँ आपको देखने को मिलेगा सेट एज पब्लिक, इस पर क्लिक करके अब आपको किस फोल्डर में वो फोटो वापस रख करना है तो आप उस तरीके से उस फोल्डर को सेलेक्ट कीजिए इस तरीके से, तो आपको वहीं पर वापस हो जाएगा। तो फ्रेंड इस तरीके से आप इस फोन में के अंदर अपने फोटो और वीडियो को हाइड करा सकते हैं। I hope दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.